आज आप लोगों के साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, एक ऐसा नुस्खा शेयर करने वाली हूँ, जिसे अगर आपने एक बार इस्तेमाल कर लिया तो कमेंट्स में आके दोबारा से वीडियो देख के thank you बोलोगे, क्योंकि ये नुस्खा इतना ज़्यादा असरकारक है। और अगर आपको बालों से जुड़ी भी कोई भी प्रॉब्लम है, चाहे आपका बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हों, दो मुँहे बाल हो गए हों, बाल पतले हो गए हों, बालों में से चमक चले गई हो, बालों की लंबाई जो है वो बिल्कुल से बढ़ने में नहीं आ रही है, hair growth नहीं हो रही है, हेयर फॉल जहाँ से हो जाता है वहाँ दोबारा बाल नहीं आ रहे हैं, सारी प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी। चाहे सर में डेंड्रफ हो गए हों, जुएँ लिखे हों आपके सर में, सारी प्रॉब्लम जो है वो आपकी ऑटोमेटिकली इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के बाद ख़त्म हो जाएगी। और इस नुस्खे को प्रिपेयर करना और इसमें जो चीज़ें हम ऐड करेंगे वो हमारे सीधे घर में, रसोई घर में आसानी से मिल जाएंगी। एंड इसके यूज़ से आपके बालों की जो ग्रोथ है ना बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी एंड आपके बालों से जुड़ी जितनी भी प्रॉब्लम है वो सब ही एकदम से ख़त्म हो जाएंगी और आपके बाल आपको एकदम से सुंदर, चमकदार, रेशमी, मुलायम मिलेंगे। बाल आपके घने और लंबे काले सुंदर होने लग जाएंगे, बालों की लंबाई भी तेज़ी से बढ़ेगी और बाल आपके घने खूबसूरत भी लगेंगे। इस नुस्खे को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं एक शैम्पू। आपने क्या करना है, आप जो भी शैम्पू अपने बालों को वॉश करने के लिए यूज़ करते हैं आपने उस शैम्पू को अच्छे से ले लेना है। अच्छे से एक बाउल में, एक बड़े बर्तन में आपने निकाल लेना है। आप देखना एक चम्मच के करीब ही मैंने यहाँ पर शैम्पू ऐड किया है। आपने ज़्यादा शैम्पू नहीं लेना है, आपने बस एक चम्मच के करीब अपना फेवरेट शैम्पू जो है वो इसमें ऐड कर लेना है। उसके बाद हम इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे जो कि हमारे हेयर्स की ग्रोथ के लिए एंड बालों को काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करेंगी। सेकंड इंग्रेडिएंट जो है वो हम इसमें ऐड करने वाले हैं टर्मरिक यानी कि हल्दी। आपको लगभग हाफ फोर्थ स्पून चम्मच जो है हल्दी जो है इसमें ऐड करनी है। हल्दी क्या करेगी, आपके स्कैल्प में किसी भी तरह की डस्ट होगी या फिर किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो रहा होगा डेंड्रफ की वजह से, उसे ख़त्म कर देगी एंड आपको स्कैल्प को ना बिल्कुल से बैक्टीरिया फ्री कर देगी। जो गंदगी कीटाणु आपके स्कैल्प में जम जाते हैं उन्हें रिमूव करेगी एंड बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी और स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प करेगी। लास्ट हम इसमें ऐड करने वाले हैं शुगर यानी कि चीनी। चीनी आपको आपके रसोई घर में आसानी से मिल जाएगी, हर किसी को मिल जाएगी चीनी, हल्दी, शैम्पू जो है आराम से मिल जाते हैं। इसके इतने ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं, लोगों को पता ही नहीं है। लोग कहते हैं पता नहीं ये क्या बता रही है, पर यकीन करना अगर आप एक बार इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपको वाकई में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एंड आप मुझे आके thank you खुद बोलोगे, कहोगे दीदी बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ये बता दिया, आपके बालों से जुड़ी जितनी प्रॉब्लम है सब निपट जाएंगी एंड बाल बहुत ज़्यादा हेल्दी स्ट्रॉन्ग होने भी लग जाएंगे। इन तीनों को आपने ऐड करना है। लास्ट में आपने ऐड करना है भृंगराज पाउडर। मैं आपको दिखा दे रही हूँ, मैं मार्केट वाला यूज़ कर रही हूँ, आपको आसानी से आसपास की दुकान जो है आपको आसानी से मिल जाएंगे। सस्ते से सस्ता आपको ये मिल जाएगा, दस रुपये का, बीस रुपये का, आप जितने का लेके आना चाहें ले आएँ। महाभृंगराज पाउडर क्या करता है, ये हमारे बालों को झड़ने से रोकता है, बालों को काला और घना करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो आपने इनको ना अच्छे से तीनों को लेना है और आपने इन सबको आपस में मिक्स करना है। ये पावरफुल पैक है, अगर इस पानी से आप अपने बालों को वॉश करेंगे तो आपके बालों से जुड़ी जितनी प्रॉब्लम है सब ऑटोमेटिकली ठीक होने लग जाएंगी और आपका हेयर फॉल रुक जाएगा, बालों की ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी होने लग जाएगी। आपने क्या करना है, इन चारों चीज़ों को ले लेना है। इसके बाद आपने लेना है नॉर्मल वाटर।
अगर आपके पास फ़िल्टर वाटर नहीं है तो आप नॉर्मल जो पीने वाला पानी है, आपने वही लेना है। आपने क्या करना है थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है। अगर आप एक साथ पानी को ऐड करेंगे तो ये अच्छे से मिक्स होने में नहीं आएगा, इसलिए आपने थोड़ा थोड़ा पानी लेना है और इसे आपस में अच्छे से मिक्स करना है। इससे क्या होगा, ये चारों चीज़ें जो हैं आपस में मिक्स हो जाएँगी और एक पेस्ट की तरह आपको एक ब्राउन सा कलर देंगी। बिल्कुल बहुत स्वीट सा ये लगेगा और इसमें से ना एक प्रेटी सी बहुत ही कूल स्मेल आने लग जाएगी, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये पैक। और इसके इस यूज़ से ना आपके बाल एकदम से हेल्दी स्ट्रॉन्ग होने लग जाएँगे। सबसे पहले आपने इसे थोड़ा इस तरीके से थिक पेस्ट बना लेना है। थिक पेस्ट बनाने के बाद आपने क्या करना है, इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करना है, क्योंकि हमें इसे अपने पूरे स्कैल्प पे लगाना है तो इतना सा ये नहीं हो पाएगा। इसलिए आपने क्या करना है, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और अच्छे से आपने इसे मिक्स कर लेना है। जब आप इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से आपको नज़र आएगा और ये इतना प्यारा लग रहा है देखने में। इसे लगाने के बाद आपको बहुत अच्छी एकदम से बहुत फ्रेशनेस फील होगी। ये इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, आपको मैं बता नहीं सकती। मैंने इसे दो से तीन बार इस्तेमाल किया है, मुझे तो बहुत गजब के इसके रिजल्ट जो है देखने को मिले हैं। आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है ना। अब इस पैक को क्या करना है, आपने अपने बालों की जड़ों पर अच्छे से लगा लेना है और फिर बचे हुए पाउडर को, बचे हुए पेस्ट को आपने अपने बालों की एंड्स पर, लंबाई पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है। जब आप अपने बालों पर इसे लगाएँगे तब आपने क्या करना है, आधे घंटे के लिए आपने लगाना है और अपने बालों को अच्छे से किसी शावर कैप से, किसी भी टॉवल से कवर कर लेना है। आधे घंटे के बाद नॉर्मली अपने बालों को वॉश करें। पहले सादा पानी से अपने बालों को आपने धोना है, उसके बाद आपने क्या करना है, अपने बालों को जो है आपने एक बारी शैम्पू से अच्छे से वॉश कर लेना है। जैसे कि आप नॉर्मल हेयर वॉश करते हैं, सेम उसी तरीके से आपने करना है। ये पैक के इस्तेमाल से आप पहली बारे में ही देखेंगे जो आपके बालों की शाइन है वो बढ़कर बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी, बाल चमक करने लगेंगे, आपका हेयर फॉल जो है एक बारी में ही कंट्रोल हो जाएगा एंड आपका हेल्दी हेयर होने लग जाएँगे। ये छोटी सी रेमेडी अगर आप इसे फॉलो करते हैं ना तो इसके यूज़ से आप बालों में जुड़ी जितनी भी प्रॉब्लम है उन्हें सबको ख़त्म कर देंगे, सबको पछाड़ मार देंगे और आप बहुत ज़्यादा हेल्दी स्ट्रांग होने जो हैं आपके बाल हैं वो हो जाएँगे। इस नुस्खे को प्रिपेयर करना, लगाना बहुत ज़्यादा ईजी है। आप इसे हफ्ते में एक से दो बार ज़रूर करेंगे तो आपको बहुत बेहतर रिजल्ट्स मिलेगा। जिन लोगों को बालों की ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ाना है वो इसे हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर इस्तेमाल करें और मुझे कमेंट्स में आके बताइएगा कि आपको इस नुस्खे से कैसा फ़ायदा मिला, इसको रेमेडी ने आपने कितना अच्छा वर्क किया। ये छोटी सी वीडियो है, आप लोग को पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की वीडियोस के लिए मुझे जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर लो, क्योंकि मैं डेली इसी तरह की नई नई वीडियोस जो हैं वो शेयर करती रहती हूँ। तो वीडियो पसंद आने पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को यहाँ तक वॉच करने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। और अगर आप लोग को किसी और टॉपिक पर भी वीडियो चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं वो वीडियो आप लोग के लिए ज़रूर लाऊंगी। एंड आपको बिलीव करना होगा कि मैं रेमेडीज़ आपको जो बताती हूँ वो सच में वर्क करती हैं। तो ये रेमेडी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, ज़रूर से ट्राई करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।